ये है दोस्तों आपकी महिंद्रा, फंस्टर, कॉंसेप्ट सब्सक्राइब कर दीजे और प्रेस कर दीजे बेल आइकन पाने के लिए लेटिस वीडियो के नोटिफिकेशन्स सबसे पहले और सबसे तेज आज इसका डीटेल वॉकराउंड आपको देखने को मिलेगा फिलाल आप देख रहे हैं, रोटेटिंग प्लाटफॉर्म पे ये है, आटोमाटिक मूफ कर रही है तो सारे साइड्स आपको अच्छे से दिखने वाले हैं इसलिए मैं पहले पास में नहीं गया, मैंने का पहले प्लाटफॉर्म पे चल रही है तो अपने आप पहले आपको पूरी जो पूरा इसका जो व्यू है एक्स्टीर का इस्पेशली वो पूरा दे देते हैं फिर इंटीर पूरा पास में दिखा देंगे, आपको अच्छे से दिखा देंगे concept है, तो obviously बहुत सारे changes आपको देखने को मिलेंगे अगर ये कभी future में launch होगी, अभी कुछ भी ऐसा पता नहीं चला है कि ये कितना इसमें change किया जाएगा और ये आएगी भी कि नहीं आएगी कि केवले concept है, और कितने साल बाद ये reality बन पाती है वो तो आगे पता चलेगा, जब आगे कोई updates आएगे, तो आपको चैनल पे पता चलते जाएगे तो subscribe कर लीजे, bell icon प्रेस कर लीजे, सारी info के लिए अब फिलाल आप इसका जो front है, वो आप आप देखने वाले है पास में गाड़ी आ रही है, आपके सामने स्क्रीन पे आ रही है, जो बहुत ही ज़ादा अच्छा बनाये हुआ है concept के बावजूत बहुत ही बढ़िया लग रहा है, रियाल्टी के close लग रहा है अब चलते हैं, इसका जो door है, वो open करा लिए है, और इधर से पूरा view ले सकते हैं flying doors आपको दिए गए, wing style doors आपको दिए गए, flying सी मेरा मतलब था, wing style doors आपको दिए गए इसका जो interior है, वो आप देख सकते हो, ऐसा कुछ इसका interior होने वाला है all digital पूरा आपको सब किसमें controlling मिलेगी, पूरा view ले लीजे आप, अच्छे से देख लीजे, पूरी अपनी sitting वेगरा भी देख लीजे, जैसे आप interior देख रहे हो न, तो exterior का अगर आप front की बात करते हैं, तो वो reality के close लगता है, लेकिन interior में काफी चीज़ें यहाँ पे change जो कुछ जादे ही longated form में दिये गए हैं, पूरा एरिया कवर के रखा हुआ है, वो आपने देख लिया है, इतर अपना जो driver side है, वो आप देख लो, स्टेरिंग अभी तो बहुत जादा अच्छी लग रही है, नीचे पूरा पेडल सिस्टम में वो देख पा होगे, अब ये doors close हो रहे हैं, automatically, तो वो आप देख लिजे, पूरा व्यू आपको मिल गया होगा, गेर एरिया देख लिए, automatic gearbox के साथ, obviously आनी चाहिए गारी जब भी launch होती है, अगर ऐसा कुछ reality बनता है, अब वो तो पता चलेगा, कोई अपडेट आता है, अगर कंपनी की तरफ से, पी पता चलता है, अभी कुछ बोल नहीं सकते इसके बारे में, लेकिन अब जैसे आप अपर वार्वियम देख रहो हो, पूरा को क्यामरा मिलेगा यहां पर और अंदर पूरा डिस्पले ले पाओगे, आपको जो आपने नॉर्मल ओर्वियम देखे हैं, इसा कुछ भी नहीं म देखी हुई हैं, और इनकी तवाम जो गारियां आती उसमें आपने देखी हुई हैं, यह मैं और वियम की बात आप से कर रहा था, सिंपल क्यामरा इंसर्टेड मिलेगा और अंदर आप इसका व्यू ले सकते हो, तो कुछ अलग सा टेकनोलोजी दिखाने के लिए, यह मेरे कोई concept अच्छे से दिखा दिया है, description में company का link मिलेगा, वो जरूर विजेट कर लीजेगा, हमिशा मैं आपसे बोलता हूँ, अपना support बना के रखिए, आगे आप कौन सी गारी देखना चाहते हैं, वो जरूर बताइएगा, आपके views बहुत जदा matter करते हैं, हम लोगों के लि करते हैं, आपके बताइएद के लिए फसक्राद करद दोलता है, वो जरूर आपके देखना आपके घालके सनदेगा जरूर आपके ब